हमारे बहुत से किसान भाइयों के सवाल हैं कि धान की कटाई में अभी 20 से 25 दिन और लगेंगे, मगर brown plant hopper का प्रकोप अभी भी बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि brown plant hopper ये इस समय कौन से खेतों में सबसे ज़्यादा अटैक करता है। तो किसान वीरों, हॉपर ये निचले खेतों में या फिर जहाँ पर बहुत ज़्यादा खाद डाली गई हो तो वहाँ पर इस समय भी हॉपर का प्रकोप बहुत ज़्यादा देखने को मिल रहा है और इसलिए इस समय हमें कॉन्टैक्ट बेस या गैस युक्त दवाओं का प्रयोग करना पड़ता है। जैसे कि एक तो आती है बीपीएमसी और दूसरी आती है Ethion, और इनका प्रयोग सिस्टमिक दवाएं जैसे कि पाइमेट्रोजाइन या डिनोटिफ्रान के साथ मिलाकर भी कर सकते हैं, मगर इसका प्रयोग तब करना है जब धान की कटाई को 20 से 25 दिन लगेंगे तो ही सिस्टमिक दवाओं के साथ इन दवाओं का प्रयोग करना है। और अगर धान की कटाई में 10 से 15 दिन लगेंगे और तेले का अटैक बहुत ज़्यादा है तो केवल बीपीएमसी या Ethion कॉन्टैक्ट बेस्ड दवा का प्रयोग करना है। और किसान वीरों, बीपीएमसी के बारे में हमने 2 से 3 वीडियो बनाई है, आप ऊपर आई बटन पे क्लिक करके देख सकते हो। मगर आज हम Ethion के बारे में बात करेंगे और Ethion की सही मात्रा लेनी है 300 ml प्रति एकड़। और इसके अलावा Ethion ये धान की फसलों में Panical Mites को Control करने में बहुत ही ज्यादा कारगर साबित हुई है और इस कीट को पहचानना बहुत ही जरूरी होता है क्योंकि इस कीट के लक्षण दूसरी बीमारियों से मेल भी खाते हैं और इस कीट का प्रकोप धान की बालियां निकलते समय ही शुरू हो जाता है। और ये माइट्स देखने में हल्का भूरे रंग का होता है और शुरू में ये पत्तियों में ही पाया जाता है, बाद में ये बालियों में पहुंच जाता है जिससे दानों में भूरे रंग के दाग धब्बे पड़ जाते हैं और थोड़े दिनों बाद फसलों को बहुत ज्यादा नुकसान होने के चांस बढ़ जाते हैं। और इसलिए Ethion ये माइट्स को भी Control करने में बहुत ही ज्यादा कारगर साबित हुआ है। मगर Ethion का प्रयोग करने से पहले जो किसान वीर हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो आप भी हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हर एक फसल के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी मिलती रहे। तो चलिए जान लेते हैं कि Ethion के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं कि Ethion के मोड ऑफ एक्शन के बारे में। तो Ethion ये एक contact insecticide, Miticide and termiticide है, मतलब कि ये एक कीटनाशक, मकड़ीनाशक और दीमकनाशक है। और इसमें फास्ट नॉकडाउन एक्शन होने के कारण ये दवा जैसे ही कीटों पे गिरती है तो कीट तुरंत ही मर जाते हैं। और इसके साथ ये ओविसाइडल भी है, मतलब कि ये कीटों के अंडे तक खत्म कर देता है, जिससे बाद में लार्वा बनते नहीं है। और हमारे पास इस समय पीआई कंपनी की fosmite है, तो इसमें भी टेक्निकल आता है Ethion 50% EC formulation. और इस fosmite को आप धान की फसल के अलावा चाय की फसल में, कपास में, मिर्च में, चना, सोयाबीन आदि फसलों में red spider mites, purple mites, yellow mites, white flies, thrips, pod borer और स्टेम फ्लाइज को Control करने के लिए डाल सकते हो। और Ethion दवा को आप वहां भी प्रयोग कर सकते हो जहां पर बहुत ज्यादा दीमक रहती हो, या फिर अगर हमने नए मकान का निर्माण करना हो तो वहां पर मिट्टी डालने से पहले जगह जगह इस दवा को डाल देने से वहां पर दीमक पूरी तरह से Control हो जाता है, जिससे कि मकान बनने के बाद हमारे किसी भी फर्नीचर या दरवाजे पे दीमक का प्रकोप नहीं होता है। क्योंकि हमारे किसान भाइयों का एक ये भी सवाल है कि फर्नीचर या घरों में दीमक की रोकथाम कैसे करें, तो दीमक की रोकथाम के लिए अभी तक का सबसे बेस्ट दवा है Ethion, तो आप इस Ethion का प्रयोग कर सकते हो। और बात कर लेते हैं इसकी कीमत के बारे में, तो इसके एक लीटर पैक की कीमत रहेगी साढ़े सात सौ से आठ सौ रुपये। तो किसान भाइयों, यही सब कुछ था कि धान की फसल में हॉपर और Panicle Mites को Control करने के लिए अभी तक का सबसे Best Insecticide. धन्यवाद।